बिहार के शिक्षामंत्री विजय कुमार चौधरी का शिक्षक नियोजन को लेकर आया बड़ा बयान, कहा 1200 नियोजन इकाइयों के लिए 17 से शुरू होगी नियुक्ति प्रक्रिया, पारदर्शिता बरतने का शिक्षा मंत्री का निर्देश, नियोजन केंद्रों की होगी वीडियो रिकॉर्डिंग। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad. Magadh Samvaad के खास कार्यक्रम शिक्षा समाचार में आप तमाम व्यूवर्स का स्वागत है, जिसमें आज की सबसे बड़ी खबर बिहार के शिक्षा मंत्री का बड़ा बयान, जिसमें शिक्षक नियोजन को लेकर दिया है बड़ा बयान, कहा है कि सत्रह से शुरू हो जाएगी नियुक्ति की प्रक्रिया। आइए जानते हैं पूरी खबर को विस्तार से। बिहार के 8,500 से अधिक प्रारंभिक नियोजन इकाइयों में होने वाली तकरीबन 90,000 प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली बचे हुए तकरीबन 1200 नियोजन इकाइयों में 17 जनवरी से नियुक्ति की प्रक्रिया पुनः शुरू होगी। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने जिलाधिकारियों एवं शिक्षा विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिया है कि प्रारंभिक शिक्षक नियोजन के छठे चरण के बचे हुए नियोजन की कार्यवाही पारदर्शी तरीके एवं घोषित कार्यक्रम के अनुसार पूरा किया जाए। आपको याद दिला दूं कि 8,500 से अधिक नियोजन इकाइयों में नियोजन की कार्रवाई होनी थी, जिसमें अब तक मात्र 1200 के लगभग बच गई है। आपको बता दें कि 17 जनवरी से बचे हुए नियोजन इकाइयों में नियोजन की प्रक्रिया पुनः शुरू होती है। इसकी तैयारियों का जायजा लेने के लिए शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने शुक्रवार को जिलाधिकारियों एवं शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि यह प्रक्रिया पिछले दो वर्षों से से अधिक समय से विभिन्न कारणों से लंबित चली आ रही है। उच्च न्यायालय के हस्तक्षेप की वजह से नियुक्ति बाधित हुई। शिक्षा विभाग एवं सरकार के विशेष प्रत्ययन एवं न्यायालय की इजाज़त से इस प्रक्रिया की शुरुआत की गई। फिर पंचायत चुनाव आ गया, जिसके कारण पिछले कई महीनों से यह प्रक्रिया बाधित रही। शिक्षा विभाग के प्रयास के बावजूद राज्य निर्वाचन आयोग के इजाज़त नहीं मिलने के कारण प्रगति नहीं हो पाई और अब पुनः शिक्षक नियोजन का कार्यक्रम शुरू होनी है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि नियोजन प्रक्रिया को लेकर सरकार पूरी तरह से सजग है। राज्य भर के योग्य अभ्यर्थी बेसब्री से इस प्रक्रिया के पूरा होने एवं नियुक्ति पत्र पाने का इंतजार कर रहे हैं। इसमें शिक्षा विभाग या सरकार के स्तर से कोई कोताही नहीं हुई है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई इस बैठक में कई जिलाधिकारियों ने भी महत्वपूर्ण सुझाव दिए हैं, जिसे शिक्षा विभाग ने स्वीकार भी किया। उन तथ्यों को शिक्षा विभाग द्वारा जारी किए जाने वाले दिशा निर्देश में सम्मिलित करने का भी निर्णय लिया गया। नियोजन केंद्रों पर कोरोना से बचाव से संबंधित दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करने का भी निर्देश दिया गया है। पूरी प्रक्रिया को पारदर्शिता के लिए केंद्रों के हर गतिविधियों को वीडियोग्राफी करने का भी निर्देश जारी किया गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने भी कहा कि शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया पूरा किया जाना सरकार की प्राथमिकता में शामिल है। आपको बता दें कि बैठक में प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश तथा शोध एवं प्रशिक्षण निदेशक डॉक्टर विनोदानंद विनोदानंद झा भी शामिल थे। सत्रह जनवरी से शुरू होने वाली काउंसलिंग अट्ठाईस जनवरी तक चलेगी। इसके मुताबिक नगर निकाय नियोजन इकाइयों के छठी और आठवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के शिक्षक पद के लिए सत्रह जनवरी को गणित, विज्ञान एवं भाषा विषय के शिक्षक पद के लिए अठारह जनवरी को तथा पहली से पाँचवीं कक्षा के शिक्षक पद के लिए उन्नीस जनवरी को जिला मुख्यालय में काउंसलिंग होनी है। प्रखंड नियोजन इकाई के छठवीं और आठवीं जनवरी को कहने का मतलब हुआ कि कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के शिक्षक पद के लिए 22 जनवरी को, गणित विज्ञान एवं भाषा विषय के शिक्षक पद के लिए 24 जनवरी को तथा पहली से पाँचवीं कक्षा के शिक्षक पद के लिए 25 जनवरी को जिला मुख्यालय में काउंसलिंग होनी है। इसी प्रकार पंचायत नियोजन इकाइयों के पहली से पाँचवीं कक्षा के पंचायत शिक्षकों की नियुक्ति के लिए 28 जनवरी को प्रखंड मुख्यालय में काउंसलिंग होना तय किया गया है। यानी कि कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि अब शिक्षक नियोजन अपने निश्चित समय पर शुरू होगी। इसको लेकर बिहार के शिक्षामंत्री विजय कुमार चौधरी ने खास तौर से शिक्षा विभाग की बैठक की, जिसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई बैठक में सभी जिलाधिकारी और शिक्षा विभाग के कई पदाधिकारी भी मौजूद रहे। तो यह थी आज की खास खबरें जो आपके लिए जानना जरूरी था। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय माता।